हाय दोस्तों, नमस्कार। आइए एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Deva educations में। यूपी लेखपाल ग्रामीण परिवेश विकास एवं समाज के एग्जामपुर के 50 practise set को हम बस पूरा करने से तीन कदम ही दूर हैं और आज इस वीडियो नंबर 16 में हम तीन practise set 48, उनचास और 50 नंबर के practise set को पूरा कर रहे होंगे। और जैसे ही ये वीडियो ख़त्म होती है, इस वीडियो के जस्ट हम आगे यूपी स्पेशल की श्रृंखला लेकर आने वाले हैं। तो चलिए देर न करते हुए आगे बढ़ते हैं और practise set नंबर 48 आपके स्क्रीन पे आ चुका है। और देखिए 48 का पहला क्वेश्चन, राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? मेरे दोस्तों सोयाबीन ये आपका स्थित है इंदौर में। आंसर नंबर एक सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आदर्श सेवा ग्राम योजना की शुरुआत किस गांव में हुई? सही जवाब ऑप्शन ए श्री सुंदरम। वर्ष 2001 से 2011 के बीच उत्तर प्रदेश की जनघनत्व में वृद्धि हुई, तो ये जो वृद्धि हुई ये कितनी हुई मेरे दोस्तों? ये हुई 139 मतलब एक सौ उनतालीस प्रति वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी मेरे दोस्तों सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, चौथा क्वेश्चन, मिट्टी का रंग काला होना प्रकट करता है मेरे दोस्तों, तो ये प्रकट करता है भूमि में जैव पदार्थ की उपस्थिति। पांचवा क्वेश्चन, कृषि व्यवसाय में आधुनिकता का प्रतीक है हरित क्रांति, हरित क्रांति। आगे बढ़ेंगे, भारतीय संदर्भ में सामान्यतः नगरीय का अर्थ है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जनसंख्या का आकार तथा घनत्व का प्रकार। आगे बढ़ेंगे, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? कासगंज में हुआ था, ऑप्शन ए। आगे बढ़ेंगे, आठवां क्वेश्चन, ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल हेतु द्वारा केंद्र द्वारा स्वजलधारा योजना कब शुरू की गई? तो स्वजलधारा योजना आपकी सन 2000, 2002 में शुरू की गई थी। आगे बढ़ेंगे, निम्न में किस राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती मेरे दोस्त? नहीं लगती, पंजाब की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती, ऑप्शन बी। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक भूमि, सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जिला कौन है मेरे दोस्तों? अगर सर्वाधिक मुस्लिम वाला जिला आपका मेरठ हो जाएगा, कौन हो जाएगा? मेरठ हो जाएगा। अगर लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछता है कि सबसे ज़्यादा मुस्लिम कहाँ पे हैं, तो उस अनुसार हम रामपुर लगा रहे होंगे। क्या लगाएंगे ऑप्शन? रामपुर लगाएंगे, क्योंकि रामपुर में जो हिंदुओं की संख्या है, जो हिंदुओं की संख्या है मुसलमानों से क्या है? कम है मेरे दोस्तों, क्या है? कम है। वहाँ पे रामपुर में, आपके रामपुर में क्या है कि हिंदू ज़्यादा है, मुस्लिम सॉरी मुस्लिम ज़्यादा है, हिंदू कम है। चलिए आबादी के हिसाब से इस क्वेश्चन का सही जवाब मेरठ हो जाएगा। सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जिला मेरठ है, लेकिन जनसंख्या में रामपुर। आगे बढ़ेंगे, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात जिला है मेरे दोस्तों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, सही जवाब इसका हो जाएगा बलरामपुर, ऑप्शन बी। वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे वन, सबसे कम वन क्षेत्र पाया जाता है? सही जवाब संत रविदास नगर भदोही में सबसे ज़्यादा, सबसे कम मेरे दोस्तों, सबसे कम वन पाया जाता है। आगे बढ़ेंगे, सूखा आशंकित, सूखा आशंकित क्षेत्र कार्यक्रम कब चलाया गया? सूखा आशंकित क्षेत्र कार्यक्रम आपका 1973 में चलाया गया, ऑप्शन सी। किस राज्य के वन और वृक्षावरण में सर्वाधिक वृद्धि हुई है? सही जवाब हो जाएगा मेरे दोस्तों कर्नाटक, ऑप्शन ए। पंद्रहवां क्वेश्चन, शाही इकाई व्यवस्था पूरे भारत में कब लागू हुई? तो ये व्यवस्था लागू हुई एक जनवरी, यह व्यवस्था लागू हुई पूरे भारत में एक जनवरी 1826 को। आगे बढ़ेंगे, मैंग्रोव, मैंग्रोव वनों की सर्वाधिक वृद्धि में शीर्ष राज्य कौन सा है मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात। पशु गणना 2017 के अनुसार भारत में घोड़ों की संख्या कितनी है? तो ये संख्या है दशमलव जीरो तीन, सॉरी दस, जीरो दशमलव थ्री फोर, जीरो दशमलव थ्री फोर फोर मिलियन, दशमलव तीन चार मिलियन। आगे बढ़ेंगे, 18 नंबर क्वेश्चन, पशु गणना 2017 के अनुसार भेड़ों की संख्या में प्रथम राज्य पर कौन है? प्रथम राज्य कौन है? तो आपका तेलंगाना प्रथम राज्य है भेड़ों की संख्या में। आगे बढ़ेंगे, जनसंख्या पशु गणना 2017 की अंतिम रिपोर्ट कब आई मेरे दोस्तों? तो दो साल बाद 2019 में आई। इससे आगे बढ़ेंगे, इनमें से सबसे छोटा कौन है मेरे दोस्तों? सबसे छोटा आपका, सबसे छोटा आपका उनवांसी होता है, सबसे छोटा आपका उनवांसी, ऑप्शन सी हो जाएगा। और उनवांसी से बड़ा कौन होता है आपका? उनवांसी से बड़ा आपका कचवांसी, और कचवांसी से बड़ा आपका बिस्वा, सॉरी विश्वांसी, और विश्व-, विश्वांसी से बड़ा विश्वा। आगे बढ़ेंगे, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का ध्येय है, तो सही जवाब हो जाएगा ग्रामीण आवश्यकताओं की पूर्ति, जैसे कि, जैसे कि प्राथमिक शिक्षा, स्वास्थ्य रक्षक, पेयजल, आवास तथा ग्रामीण सड़कों का निर्माण कराना। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन बाईसवां, उर्दू शायरी के फिराक गोरखपुरी के नाम से कौन है प्रसिद्ध हैं? तो रघुपति सहाय फिराक गोरखपुरी के नाम से जाने जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, तेईसवां क्वेश्चन लेंगे जो आपकी स्क्रीन पे आया है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ कब हुआ मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा राष्ट्रीय स्वास्थ्य, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 12 अप्रैल 2005 में शुरू हुआ। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना का प्रारंभ कब हुआ था? मेरे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और जो भाई चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे दोस्तों। इसका सही जवाब हो जाएगा 1999 से 2000 के मध्य राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना प्रारंभ हुई। आगे बढ़ेंगे, एक मीटर में कितना इंच होता है मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा उनतालीस पॉइंट चार इंच होता है। एक मीटर में उनतालीस पॉइंट चार इंच होता है मेरे दोस्तों। और इसी प्रकार प्रैक्टिस नंबर सेट, इस प्रकार हम practice number set, practice number forty eight, practice number forty eight हम पूरा कर चुके हैं। अब बढ़ेंगे forty number nine practice set की तरफ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और पहला क्वेश्चन, आलू उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है मेरे दोस्तों? आलू का उत्पादन गोल क्रांति से। आगे बढ़ेंगे, गुलाबी क्रांति का जनक, गुलाबी क्रांति का जनक दुर्गेश पटेल जी हैं। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब की गई? यह सन उन्नीस सौ तिरसठ में की गई। आगे अनुसूची 11 के तहत पंचायतों के कार्यक्षेत्र में आने वाले कुल कितने विषय दिए गए हैं? सही जवाब 29 विषय दिए गए हैं। आगे बढ़ेंगे, भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अप्रैल इसका सही जवाब हो जाएगा, 24 अप्रैल, 24 अप्रैल। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई? सही जवाब हो जाएगा आपका, प्रथम नगर निगम की स्थापना जो की गई थी वो आपकी, वो आपका किया गया था आपका कलकत्ता में, जिसे आज कोलकाता के नाम से जानते हैं। ग्रामीण व नगर समुदाय में एक वैज्ञानिक अंतर निम्न में किस आधार पर किया जा सकता है मेरे दोस्तों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ग्रामीण व नगर समुदाय में अंतर लोगों के व्यवसाय के आधार पर। आगे बढ़ेंगे, भारत में प्रतिवर्ष कृषक दिवस कब मनाया जाता है? तो कृषक दिवस सही जवाब तेईस दिसंबर। आगे बढ़ेंगे, पहली बार कृषि संगणना किस वर्ष कराई गई? मेरे दोस्तों 1900, सही जवाब इसका हो जाएगा सन 1970 में कराई गई। आगे बढ़ेंगे, किस अनुच्छेद के तहत नगर नगर पालिकाओं के आरक्षण संबंधी प्रावधान दिया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 243 फर्स्ट के अनुसार। अगर बात की जाए, अगर बात की जाए मेरे दोस्तों तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में सहकारी सहकारी समितियों को किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो सही जवाब हो जाएगा संतानवेवां संविधान संशोधन। आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, अगला क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे और अगला क्वेश्चन लेंगे, आपके स्क्रीन पे आ चुका है। नई कृषि नई कृषि नीति में कितने क्षेत्रों पर बल दिया गया? सात क्षेत्रों पर दिया गया। आगे बढ़ेंगे, किस क्रांति को सदाबहार क्रांति के नाम से भी जाना जाता है? इंद्रधनुषी क्रांति को, क्योंकि इसमें सात रंग होते हैं। कृषि के कृषि में युग्म पैदावार का आशय क्या है मेरे दोस्तों? युग्म मतलब जोड़ा, मतलब एक एक इसका सही जवाब हो जाएगा एक फसल वर्ष में दो या दो से अधिक फसल उगाना युग्म पैदावार कहलाती है। आगे बढ़ेंगे, एक भूमि पर दो या दो से अधिक फसल उगाने को क्या कहते हैं? सही जवाब हो जाएगा अंतःफसली कृषि। आगे बढ़ेंगे, एक हेक्टेयर कितने एकड़ होते हैं? एक हेक्टेयर में जो एकड़ होते हैं, एकड़ों की संख्या होती है वो होती है दो दशमलव चार सात एकड़। आगे बढ़ेंगे, खेतों की माप मेरे दोस्तों, खेतों की माप खसरा खतौनी के किस पैमाने में अंकित रहता है? सही जवाब हो जाएगा आपका जो खसरा खतौनी में आपका पैमाना होता है वो पैमाना यूज होता है हेक्टेयर का। ऑप्शन। मीट्रिक इकाई व्यवस्था कब अपनाई गई? यह व्यवस्था 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को अपनाई गई, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन। आगे बढ़ेंगे, एक मील कितने गज के बराबर होता है? मेरे दोस्तों एक मील जो होता है वह 1670 गज के बराबर होता है। भारत का कौन सा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से वृक्षारोपण के मामले में प्रथम स्थान पर है? तो वो आपका है आपका मध्य प्रदेश, पहला जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, भारत में प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता कितनी है? तो 322 ग्राम प्रति व्यक्ति के दूध उपलब्धता भारत में है, 322 ग्राम प्रतिदिन। आगे बढ़ेंगे, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति बीमा योजना की शुरुआत कब और कहां से की गई? मेरे दोस्तों पटना से की गई, याद रखिए पटना से की गई, एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, सही जवाब हो जाएगा 25 जुलाई 2015 पटना से शुरुआत की गई। आगे बढ़ेंगे, तेईसवां क्वेश्चन, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पर्वतीय क्षेत्रों में केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा किस अनुपात में सहायता दी जाती है? सही जवाब हो जाएगा नब्बे रुपये आपका केंद्र सरकार देती है, दस परसेंट आपका राज्य सरकार देती है। राज्य सरकार का हिस्सा दस होता है, केंद्र सरकार का हिस्सा नब्बे होता है। आगे बढ़ेंगे और अगला क्वेश्चन लेंगे, चौबीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। चलिए आगे बढ़ते हैं और जो भाई चैनल पर नए हों जरूर सब्सक्राइब कर लें। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय वन नीति 1988 के अनुसार कितने हिस्से पर वनों एवं वृक्षों का होना आवश्यक है? सही जवाब 33% हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, पच्चीसवां क्वेश्चन और इस practise set का लास्ट, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिलाओं की संख्या कितनी है मेरे दोस्तों? तो ये आपकी जो महिलाओं की संख्या है वो है आपकी 9.53 करोड़, ऑप्शन बी सही जवाब। और इस प्रकार हम उनचास नंबर के practise set को पूरा कर चुके हैं मेरे दोस्तों, उनचास नंबर के practise set को पूरा कर चुके हैं। अब बढ़ेंगे पचासवें practise set पे और इस और इस श्रृंखला का अंतिम practise set कह सकते हैं इसे, और अंतिम वीडियो भी कह सकते हैं। तो चलिए 50 practise set को पूरा करते हैं और आगे बढ़ते हैं। पचासवां practise set का पहला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की कुल आबादी का कितना प्रतिशत हिंदू धर्म से संबंध रखता है मेरे दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश की 80% लगभग जनसंख्या हिंदू है, सही जवाब उन्यासी पॉइंट सात तीन। आगे बढ़ेंगे, जनसं आगे बढ़ेंगे, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितनी प्रतिशत जनसंख्या गांव में निवास करती है मेरे दोस्तों? तो गांव में जो जनसंख्या निवास करती है वो उसकी संख्या है आपका सतहत्तर पॉइंट सात तीन। आगे बढ़ेंगे, निम्नलिखित में कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करता मेरे दोस्तों। तो जो आपका जिला बस्ती ऐसा जिला है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाता। भारत में दुग्ध सहकारी समिति की स्थापना हुई थी, कहाँ हुई थी मेरे दोस्तों? सही जवाब इसका हो जाएगा मेरे दोस्तों ऑप्शन नंबर, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी लखनऊ में। आगे बढ़ेंगे, बीस सूत्री कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में प्रारंभ हुआ? सही जवाब हो जाएगा option number, option number D Indira Gandhi. कृषि लागत व मूल्य आयोग कहाँ स्थित है मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा दिल्ली में। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी फसल है मेरे दोस्तों? सही जवाब गेहूं हो जाएगा। भारत में सबसे ज़्यादा अगर क्षेत्रफल में कोई फसल है तो वो आपकी गेहूं है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे, निम्न में किस किस विकसित टर्मिनेटर तकनीकी का उपयोग किस फसल में होता है? सही जवाब मेरे दोस्तों हो जाएगा टर्मिनेटर का उपयोग चावल में होता है, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, ग्राम भू प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा ग्राम भू प्रबंधन ग्राम प्रधान अध्यक्ष होता है। आगे बढ़ेंगे, निम्न में कौन सा कृत्य ग्राम पंचायतों में सम्मिलित नहीं है मेरे दोस्तों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कानून व्यवस्था। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना कहाँ हुई? तो सही जवाब राष्ट्रीय राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद में है। आगे बढ़ेंगे, प्रदेश में भू अभिलेख के रख रखाव का उत्तरदायित्व किसे सौंपा गया है मेरे दोस्तों? तो ये आपका सौंपा गया है, ये उत्तरदायित्व होता है जिलाधिकारी के पास, ऑप्शन नंबर डी। दाखिल खारिज की रिपोर्ट किसके न्यायालय में प्रस्तुत की जाती है? सही जवाब हो जाएगा तहसीलदार, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट जवाब हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की? तो सही जवाब हो जाएगा एल एम सिंघवी समिति और साथ में पी के थुंगन समिति, मतलब सही जवाब ऑप्शन डी, ए और बी दोनों लोगों ने संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की थी। चलिए आगे बढ़ेंगे। चौहत्तरवें संविधान, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किस भाग को जोड़ा गया मेरे दोस्तों? आपको पता होगा कि पंचायती राज के तहत आपको भाग नौ जोड़ा गया और ये भाग नौ जोड़ा गया। और अगर बात की जाए ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन था और चौहत्तरवां संविधान संशोधन भाग नौ ए जोड़ा गया। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं और लेते हैं अगला क्वेश्चन, सोलहवां नंबर का क्वेश्चन लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोलहवां क्वेश्चन, किस चार्टर अधिनियम के तहत मद्रास मतलब वर्तमान में जो चेन्नई कहलाता है, कलकत्ता वर्तमान में जो कोलकाता कहलाता है और बम्बई जो वर्तमान में मुंबई कहलाता है, तीनों महानगरों के नगर निगम की स्थापना की गई। मेरे दोस्तों आपको पता होना चाहिए होगा कि चार्टर अधिनियम जब सत्रह सौ तिरानवे आया था उसी के तहत इन तीनों जगह, इन तीनों नगरों को, महानगरों को नगर निगम की स्थापना की गई थी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे और चार्टर, चार्टर अधिनियम उन्नीस, सॉरी सत्रह सौ तिरानवे दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे नहीं सत्रह सौ तिरानवे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, संविधान में सत्रहवां क्वेश्चन, संविधान में नगर पालिकाओं के संबंधित प्रावधान को किस अनुसूची में रखा गया मेरे दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा अनुसूची नंबर बारह, बारहवीं अनुसूची। आगे बढ़ेंगे, पंचायतों की शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व किस अनुच्छेद में वर्णित है? पंचायतों की शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व ये आपका अनुच्छेद नंबर दो सौ तिरालीस जी में, जी में है। चलिए आगे बढ़ेंगे। हरित क्रांति का प्रभाव किन फसलों पर पड़ा? आपको पता है गेहूं और चावल, गेहूं और चावल बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, किस क्रांति में प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से कृषि क्षेत्र से संबंधित सभी क्रांतियों का सम्मिलित प्रयोग किया गया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेरे दोस्तों इंद्रधनुषी क्रांति सबसे संबंधित है। आगे बढ़ेंगे, उर्वरक के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए उत्पादन हेतु क्रांति का नाम क्या है मेरे दोस्तों? तो उर्वरक मतलब धूसर क्रांति, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, भारत, भारत में सर्वाधिक, सर्वाधिक भूमि पर किस फसल का उत्पादन किया जाता है? तो धान का मेरे दोस्तों, धान का सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है। आगे बढ़ेंगे, सफ़ेद सोना किस फसल को कहा जाता है मेरे दोस्तों? कपास को कहा जाता है। काला सोना अफीम को कहा जाता है। ठीक, तो चलिए सफ़ेद सोना आपका कपास को कहा जाता है मेरे दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन है मेरे दोस्तों? तो गन्ना सबसे ज़्यादा अपने उत्तर प्रदेश में होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और ये लास्ट प्रश्न, लास्ट क्वेश्चन भी कह सकते हैं, एकल सस्यन किसे कहते हैं? एकल सस्यन किसे कहते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेरे दोस्तों। और देखिए आपकी 1250 क्वेश्चन जैसे और बारह सौ पचास क्वेश्चन 50 सेट में पूरे हो चुके हैं। तो एकल सस्यन जो क्वेश्चन है इसका सही जवाब आप लोग बताइए कि हम ही बता दें। चलिए हम ही बता देते हैं, इसका सही जवाब हो जाएगा एकल सस्यन किसे कहते हैं, ऑप्शन नंबर एक, एक वर्ष में केवल, सॉरी, एक वर्ष में केवल एक ही फसल उगाना, ऑप्शन नंबर बी एकल सस्यन कहलाता है मेरे दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जो भाई अभी चैनल पर नए हो वो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस प्रैक्टिस सेट को देखना जिस भाई को हो वो जाके आपका प्लेलिस्ट से नंबर वाइज नंबर वाइज देख के अपनी प्रैक्टिस को मजबूती प्रदान कर सकता है। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे आप ही लोग हमारे लिए सब कुछ हैं, तो आपकी सेवा में मैं हमेशा तत्पर रहता हूं और आगे भी रहने की कोशिश करूंगा। तो चलिए, जैसे ही ये वीडियो अब तो समाप्त हो गई, अब ये सोच रहा हूं मैं कि यूपी स्पेशल आपके लाऊंगे, लाऊंगा ज़रूर। तो चलिए ऊपर देख लीजिए, Deva education चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे दोस्तों, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और आपका, आ, सपोर्ट करने के लिए मेरा और वीडियो देखने के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।